फ्रेंड्स, आज है सेवेंथ जून, तो चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। सबसे पहले तो video में देखते हैं आज का question, which artist is recently praised by UNEP on World Environment Day. जी हाँ, फिफ्थ जून को हम लोगों ने बनाया था वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, और किस आर्टिस्ट को प्रेस किया गया है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा, तो वो आर्टिस्ट हैं, जी हाँ, सुदर्शन पटनायक। देखिए, सुदर्शन पटनायक को तो सभी जानते हैं, वो सैंड आर्टिस्ट हैं और इंडिया के बहुत ही रिनाउंड आर्टिस्ट हैं। इनको अभी हाल में यूएनईपी यानी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने अप्रिसिएट किया है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी फिफ्थ जून को। तो चलिए आगे देखते हैं question number two, E hundred project is recently announced at Pune is related to. अभी हाल में E hundred pilot project start किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पुणे में। आपको बताना है ये किससे रिलेटेड है, तो ज़रूर इसका आंसर दें। ये रिलेटेड है बायोफ्यूल से। देखिए यहाँ ई क्या है, ई है इथेनॉल। ओके, तो इथेनॉल प्रोडक्शन पे एक ई हंड्रेड प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है ताकि ट्वेंटी परसेंट ब्लेडिंग की जाए पेट्रोल में। तो याद रखिएगा ये बायोफ्यूल प्रोजेक्ट है। देखिए, नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी के अंतर्गत ट्वेंटी परसेंट ब्लेडिंग करनी है पेट्रोल में और हमें मूव करना है इथेनॉल एनर्जी पे। इथेनॉल एनर्जी में आपने थ्री वर्ड सुने होंगे, first G, second G, third G. थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, फर्स्ट जी क्या होता है? फर्स्ट जी का मतलब होता है वो प्रोडक्ट जिसे हम लोग खाते हैं, फूड मटेरियल्स जैसे चावल, दाल, उनसे जो एनर्जी रिलीज होती है जिसे इथेनॉल बनाते हैं उनको कहते हैं वन जी। टू जी क्या होता है? टू जी वो प्रोडक्ट है जिसे हम नहीं खाते, जैसे कि ब्रांचेस ऑफ द प्लांट और भी बहुत सारे, जैसे कि ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिसको हम लोग नहीं खाते हैं, एडिबल नहीं होते हैं प्लांट के पार्ट्स, उनको हम लोग कहते हैं टू जी। और थ्री जी किसे कहते हैं? थ्री जी कहते हैं एल्गी प्रोडक्शन से इथेनॉल को प्रोड्यूस करना। तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। और नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी कब आया था? 2018 में। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। कौन से चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया है मेडिसिन एटीएम? तो मेडिसिन एटीएम लॉन्च किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। इसमें क्या होगा? इसमें एटीएम मशीन से आप मेडिसिन ले सकते हैं, यानी आप यहाँ पैसे डालेंगे और यहाँ से आपका दवाई आ जाएगा। तो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप लिया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। अगर उत्तर प्रदेश सरकार की बात की जाए तो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। देखिए, उत्तर प्रदेश ने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी फिफ्थ जून को अनाउंस किया है। क्या अनाउंस किया है? कि वो लगाएगा थर्टी करोड़ प्लांट्स यानी थ्री हंड्रेड मिलियन प्लांट्स। तो एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा।
एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना है, मुझे याद आ रहा है, अभ्युदय योजना, जिसके अंतर्गत जो भी सिविल सर्विस की तैयारी करने चाहते हैं वो फ्री में यूट्यूब से इस अभ्युदय योजना यूपी में स्टार्ट किया गया उससे जुड़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। हिसाब की किताब एक बुक रिलीज़ की गई है किसके द्वारा? तो ये किताब रिलीज़ किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के द्वारा। देखिए यूनियन मिनिस्टर हैं अनुराग सिंह, उन्होंने अभी लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है? हिसाब की किताब। ये एक किताब है, ये एक्चुअली क्या है, एक फिल्म फेस्टिवल है जिसमें शॉर्ट फिल्म्स दिखाए जाएंगे। इसमें सिक्स मॉड्यूल में फिल्म को दिखाया जा रहा है और ये हाईलाइट करेगा क्या हमारा बजट है, किस तरह से सेव किया जाता है, ताकि एजुकेशन को प्रमोट किया जाए, फिनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट किया जाए। ठीक है, ये स्टार्ट किया गया है एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन अथॉरिटी के द्वारा। तो याद रखिएगा किस मिनिस्ट्री के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। देखिए ये भी एजुकेशन से रिलेटेड है। नॉलेज इकॉनमी मिशन कहाँ स्टार्ट किया गया है? तो नॉलेज इकॉनमी मिशन स्टार्ट की गई है केरला सरकार के द्वारा। केरला हमेशा से एजुकेशन में आगे है, हंड्रेड परसेंट लिटरेसी है वहाँ। और क्योंकि अभी क्या है, कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में जो एजुकेटेड क्लास है उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पा रही है, तो इसीलिए ये मिशन स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है नॉलेज इकॉनमी मिशन, जिसके अंतर्गत जो नॉलेज वर्कर होते हैं उनको एजुकेशन तो मिल ही रही है, साथ में उनको जॉब अपॉर्चुनिटी मिले। तो याद रखिएगा नॉलेज इकॉनमी मिशन केरला से रिलेटेड है। देखिए केरला की बात की जाए तो याद आता है स्मार्ट किचन स्कीम, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था। इसके अंतर्गत क्या होगा, विमेन को पैसे दी जाएगी ताकि वो किचन को फर्निश किया जाए। अ, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि ये विमेन फोकस करना ज़्यादा सही नहीं है, क्योंकि किचन जो है वो मेन और विमेन दोनों का होना चाहिए, इक्वालिटी तो होनी चाहिए, दोनों साथ में काम करने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Door step ration scheme start किया गया है किस राज्य के द्वारा? डोर स्टेप राशन स्कीम के अंतर्गत घर घर जाकर राशन प्रोवाइड की जाएगी। तो ये स्टार्ट किया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। दिल्ली सरकार यानी अरविंद केजरीवाल ने अनाउंस किया है कि वो इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, जिसका नाम है राशन डिलीवरी स्कीम या फिर डोर स्टेप राशन स्कीम। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट और अरविंद केजरीवाल के बीच में तो बहस चलती ही रहती है, तो इस मुद्दे पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि मैंने तो पहले से ही एक स्कीम निकाल ली है जिसका नाम है मेरा राशन मोबाइल ऐप। ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने अब लॉन्च की थी, मेरा राशन मेरा मोबाइल ऐप। याद रखिएगा मेरा राशन मोबाइल ऐप। इसके अंतर्गत क्या होगा, इसके अंतर्गत जो भी नियरेस्ट फेयर प्राइस शॉप है वहाँ पे जाकर राशन खरीदा जा सकता है। पता कैसे चलेगा, तो इस ऐप से लोकेट हो जाएगा। ये ऐप डेवलप किया गया है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा।
तो इम्पॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। देखिए, मैंने आपको पहले बताया था व्हाट्सअप और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में भी बहुत ज़्यादा बहस चल रही थी और केस चल रहा था दिल्ली हाई कोर्ट में। वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे फैसला हुआ और फैसले में व्हाट्सअप ने एक्सेप्ट किया कि ठीक है, हम अपने डेटा को गवर्नमेंट अथॉरिटी के साथ शेयर करेंगे। तो इसी संदर्भ में ग्रीवांसेस ऑफिसर्स अपॉइंट किए गए हैं। तो आपको बताना है व्हाट्सएप ने किसे अपॉइंट किया है एज अ ग्रीवांसेस ऑफिसर। तो अपॉइंट किया गया है Paresh B Lal. Paresh B Lal appoint हुए हैं व्हाट्सएप के ग्रीवांसेस ऑफिसर। अगर हम लोग फेसबुक की बात करें तो उनके ग्रीवांसेस ऑफिसर हैं स्फूर्ति प्रिया, ट्विटर के धर्मेंद्र चतुर और व्हाट्सएप के परेश बी लाल। हो सकता है वन डे एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ जाए, तो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसके नोट बना लें कौन कौन से ग्रीवांसेस ऑफिसर हैं। ये बहुत ही लंबी बहस चल रही थी सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में और फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर के बीच में, लेकिन वो लोग एक्सेप्ट कर लिए हैं और डेटा शेयर कर रहे हैं। इसका पर्पस यही था कि लोगों पे निगरानी रखने के लिए गवर्नमेंट ऐसा स्टेप ले रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। अभी हाल में UN safe water mandatory industry deal sign की गई है किस कंपनी के द्वारा? तो ये साइन किया गया है, जी हाँ, एनटीपीसी के द्वारा। UN safe water mandate industry क्या है? यूएन सेफ वाटर यानी कि यूएन चाहता है कि पानी को बचाया जाए कहाँ? इंडस्ट्री में, और इसीलिए डील साइन किया गया है। तो यूएन ने साइन किया है एनटीपीसी के साथ। कौन सा deal? Safe water mandatory deal. NTPC एक बहुत ही बड़ी पावर जनरेशन कंपनी है और उसने ये साइन किया है यूएन के साथ ताकि वाटर को सेव किया जाए इंडस्ट्री में। इसके अंतर्गत थ्री आर पॉलिसी अपनाई जा रही है। वो क्या है? वो है रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। जी हाँ, वाटर को कम यूज़ करना है, उसको बार बार इस्तेमाल करना है और रिसाइकल करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज का सवाल। E Panchayat award 2021 goes to, ये अवार्ड किसको दिया गया है? जल्दी से आंसर कर दें ई पंचायत अवार्ड। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.